तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं उसका नाम है add Typeform leads to mailer cloud, कि कैसे हम टाइप फॉर्म से मिले हुए डेटा को जो जिन्होंने भी फॉर्म फिल किया है उनको as a member, as a contact add कर सकते हैं हमारे email marketing application mailer cloud के अंदर। यहाँ पे मैंने Mailercloud का यूज किया, आप अदर ईमेल मार्केटिंग सर्विसेज का भी यूज कर सकते हैं, एवेबर जैसे कि। ओके, सो यहाँ पे टाइप फॉर्म का यूज किया है मैंने, आप गूगल फॉर्म्स का भी यूज कर सकते हैं, फ्री एप्लीकेशन है गूगल फॉर्म, है ना। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम ऑटोमेट कर रहे हैं टाइप फॉर्म को Mailercloud से, है ना। लेकिन आप लोगों को पता होगा कि इन दोनों ही एप्लीकेशंस का आपस में कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, है ना। इसी वजह से मैं यूज कर रहा हूं, हेल्प ले रहा हूं एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect, automation and integration software है। इसी सॉफ्टवेयर की हेल्प से ये automation संभव हो पाया है। बेस्ट पार्ट तो यह है इस automation का कि इसको करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना जरूरी नहीं है। आप एक नॉन टेक्निकल और नॉर्मल यूजर भी हैं तो भी इस automation को बहुत इजीली आप सेट कर सकते हैं। तो ये automation मैं कैसे सेट करता हूं, पूरी की पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप अभी करके दिखाता हूं आपको अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले मैं अपने ब्राउजर में टाइप करूंगा P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूं, दैट्स वाई मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का dashboard. Then right hand side में क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करके मैं अभी अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक किया, अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देता हूं। मैं नाम दे देता हूं typeform to typeform to mailer cloud. Okay, mailer cloud, ठीक है, मैंने नाम दिया है typeform to mailer cloud. आपको जो नाम देना हो आप वो नाम दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा उसी वर्कफ्लो का जिस पे आपको क्लिक करना है, और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में, है ना। ओके, सो वर्कफ्लो को नाम देने के बाद हमारे सामने जैसा कि आप लोग देख रहे हैं दो विंडोज आ गई हैं, एक है ट्रिगर विंडो, एक है एक्शन विंडो। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे टाइप फॉर्म में जब भी कोई फॉर्म सबमिट करे, कोई न्यू एंट्री आए हमारे पास, तो ऑटोमेटिकली वो फॉर्म सबमिट करने वाला एज अ कॉन्टैक्ट जो है क्रिएट हो जाए Mailercloud की एक लिस्ट के अंदर। सो, ऐसा करने के लिए मुझे सबसे फर्स्ट एप्लीकेशन चूज करनी होगी टाइप फॉर्म। ओके, क्योंकि टाइप फॉर्म से ही हम जो है लीड ले रहे हैं। <clears throat> देन ट्रिगर इवेंट पे क्लिक करके न्यू एंट्री को चूज कर लूंगा। देन कनेक्ट पे क्लिक करूंगा टाइप फॉर्म को कनेक्ट करने के लिए Pabbly Connect से। देन ऐड न्यू कनेक्शन, उसके बाद कनेक्ट विद टाइप फॉर्म पे। देन ये मुझसे मांगेगा एक्सेस, तो मैं एक्सेप्ट पे क्लिक करके एक्सेस दे दूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Okay, then आ, मेरा ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया एंड मुझे कनेक्शन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। क्यों नहीं आई है? क्योंकि मेरा टाइप फॉर्म ऑलरेडी लॉगिन था। आप भी कनेक्शन करने से पहले एक बार मेक श्योर कर लीजिएगा कि आपका जो अकाउंट है वो लॉगिन है या नहीं। तो कनेक्टेड है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देन सबसे फर्स्ट फील्ड आई है फॉर्म की, तो यहाँ ये मुझसे पूछ रहा है कि कौन सा फॉर्म आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, मतलब आप किस फॉर्म में चाहते हैं कि जब भी उस फॉर्म को कोई फिल करे तो Mailercloud के अंदर वो एज अ कॉन्टैक्ट ऐड हो जाए। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे कुल तीन फॉर्म्स है मेरे। ये जो लीड फॉर्म है ना, इस फॉर्म को जब भी कोई फिल करे तो बंदा है ना मेरे Mailercloud में ऐड हो जाए। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, ये लीड फॉर्म वाला जो फॉर्म है इसको चूज़ कर लूँगा यहाँ पे। देन अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा save and send test request पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं वेटिंग फॉर रिस्पॉन्स का ऑप्शन आने लगा है। मतलब अब उस फॉर्म को जब भी कोई भी कोई भी यूज़र इस इंटरनेट के अंदर कोई भी यूज़र जो है उसको फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली उसका डेटा यहाँ पे कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect के पास। <clears throat> चलिए तो हम चेक करते हैं एक बार, है ना। <clears throat> उस फॉर्म की लिंक को मैं कॉपी करके शेयर कर लेता हूँ इस फॉर्म को, और मैं जो है एक न्यू टैब में ओपन करके एक यूज़र बन के उस फॉर्म को फिल करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने ये फॉर्म ओपन कर दिया। आप अपने अकॉर्डिंग टाइप फॉर्म से फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। गेट इन टच पे क्लिक किया, देन अब ये मुझसे पूछ रहा है फर्स्ट नेम मेरा, ओके सो यहाँ पे मैं फर्स्ट नेम मेरा गैरी है, ओके ठीक है, मॉनरो लास्ट नेम, ठीक है। देन मैं अपना यहाँ पे ईमेल एड्रेस दे देता हूँ, Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com, okay. Then मैं यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे देता हूँ eight two six nine three double six nine one three, okay. Then मैं इस फॉर्म को कर देता हूँ सबमिट, ओके। सबमिट कर दिया है मैंने इस फॉर्म को, फॉर्म सबमिट हो गया है सक्सेसफुली। चल के चेक करते हैं हमारे Pabbly Connect पे इसकी डिटेल्स पहुंची हैं या नहीं। सो, अभी नहीं पहुंची हैं हम, जैसा कि आप देख रहे हैं दो से चार सेकंड का वेट किया और यहाँ पे आपके सामने रिस्पांस रिसीव्ड हो गया है सक्सेसफुली, ठीक है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जो हमने वहाँ पे डिटेल्स ऐड करी थी वही सेम डिटेल्स यहाँ पे होंगी, जैसे कि आप देख रहे हैं first name Gary, last name Monroe और ईमेल एड्रेस जो मैंने फिल किया था Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com और फ़ोन नंबर और भी दुनिया भर की चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास सारी की सारी डिटेल्स आ गई हैं। अब मैं Pabbly Connect को ऑर्डर देता हूँ कि आप ये गैरी मॉनरो नामक जो व्यक्ति हैं इनको एज आ कॉन्टैक्ट ऐड कर दो ऑटोमेटिकली मेरे Mailercloud में। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सेकंड एप्लीकेशन में चूज़ करूँगा Mailercloud को, है ना। यहाँ पे मैं सर्च करूँगा Mailercloud को और चूज़ कर लूँगा। सो Mailercloud को सर्च करके मैंने चूज़ कर लिया। देन एक्शन इवेंट में मैं चूज़ करूँगा ऐड कॉन्टैक्ट टू लिस्ट। यहाँ पे और भी कई सारे ऑप्शन है, आप इनमें से किसी को भी चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ऐड कॉन्टैक्ट टू लिस्ट को चूज़ करूंगा क्योंकि यही मेरी नीड है और यही मैं चाहता हूं कि एक लिस्ट के अंदर कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाए। देन कनेक्ट पे क्लिक करूंगा कनेक्शन बनाने के लिए। उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे एक न्यू कनेक्शन स्टैब्लिश करने के लिए Mailercloud और Pabbly Connect के बीच में मुझे चाहिए रहेगी एपीआई की। एपीआई की के लिए मुझे चलना होगा Mailercloud के अकाउंट पे।
तो ये है मेरे Mailercloud का अकाउंट, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड पे आऊँगा, नीचे स्क्रॉल करूँगा, यहाँ पे Pabbly Connect का ये जो मेरा आइकन आ रहा है इस पर क्लिक करूँगा। देन यहाँ पे जो नीचे स्क्रॉल करूँगा, प्रोफाइल का जो ऑप्शन है प्रोफाइल पे क्लिक करूँगा। नहीं, प्रोफाइल पे नहीं क्लिक करना है, अकाउंट पे क्लिक करना है मुझे, सॉरी टू दिस, है ना। ये रहा अकाउंट, अकाउंट पे क्लिक करेंगे, अकाउंट पे क्लिक करेंगे जैसे ही तो यहाँ पे हमें ऊपर integration का ऑप्शन आएगा, integration पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एपीआई इंटीग्रेशंस का ऑप्शन आएगा। इस पे क्लिक करने के बाद जो है हमें एपीआई की मिल जाएगी, जिसको यहाँ पे क्लिक करके हमें कॉपी कर लेना है और आना है Pabbly Connect पे और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। देन सिंपली क्लिक कर देना है सेव पर। सेव पर क्लिक करने के बाद क्या होगा, कनेक्शन जो है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा Mailercloud अभी सक्सेसफुली कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है लिस्ट की। ये मुझसे पूछ रहा है कि किस लिस्ट के अंदर जो है आपको कॉन्टैक्ट ऐड करना है। ओके, किस लिस्ट के अंदर आपको कॉन्टैक्ट ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो कई सारे नाम आने लगते हैं। तो ये वो सारे नाम हैं जो मैंने लिस्ट के दिए हैं अपने, जो मेरे Mailercloud के अंदर जितनी भी लिस्ट है उन सभी लिस्टों के ये सब नाम हैं, ठीक है। तो मैं आपको चेक करवा देता हूँ, एक बार दिखा देता हूँ। ऑडियंस पे क्लिक करके मैं अपनी लिस्ट, जितनी भी लिस्ट्स हैं उनको ओपन कर लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये सारी लिस्ट हैं, <clears throat> है ना, ये सारी लिस्ट हैं। दैट्स वाई यहाँ पे ये डेटा रिफ्लेक्ट हो रहा है क्योंकि कनेक्टेड है अभी Mailercloud Pabbly Connect से। तो मैं चाहता हूँ ये Typeform वाली जो लिस्ट है, है ना, ये Typeform वाली जो लिस्ट है हमारी, कॉन्टैक्ट्स पर क्लिक करके दिखा देता हूँ, जिसके अंदर सिर्फ चार कॉन्टैक्ट्स हैं, है ना, जोश, सलमान, सुमिताभ, टेस्ट, है ना, ये चार कॉन्टैक्ट हैं। मैं चाहता हूँ इस जो है Typeform वाली लिस्ट के अंदर जब भी मेरा Typeform को कोई फिल करे तो इसमें वो एज अ कॉन्टैक्ट ऐड हो जाए। तो मैं सिलेक्ट कर लूँगा Typeform वाली लिस्ट, ये रहा Typeform, इसको मैंने चूज़ कर लिया। देन अब ईमेल, ईमेल आया जो कि रिक्वायर्ड है। यहाँ पे हमको ईमेल एड्रेस मैप करना है किसका, हमारे जिसने फॉर्म फिल किया है उसका, है ना। तो यहाँ पे मैं आपको तरीका बताता हूँ, मैप करना है हमें। यहाँ पे ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करोगे तो नीचे ऑप्शन आने लगेगा Typeform का। Typeform पे क्लिक करोगे तो Typeform से मिला हुआ सारा डेटा सामने आ जाएगा। सिंपली अब आपको यहाँ पे जो है आपका जिसने फॉर्म फिल किया था उसका नाम मैप कर देना। ये रहा गैरी, क्लिक करके ऐड कर दिया, ठीक है। ये वो सॉरी नाम मैप नहीं करना हमें, यहाँ पे ईमेल एड्रेस मैप करना है ना। तो यहाँ पे ईमेल एड्रेस क्या था उसका, Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com, ये रहा, क्लिक करके ऐड कर दिया। मैप करना बहुत ज़रूरी है। जो चीज़ें आप मैप करोगे, आप बोलोगे कि मैनुअली भी तो लिख सकते थे, लेकिन आप जब मैनुअली लिखोगे ना तब वो हर जब भी वर्कफ्लो चलेगा वो सेम ही रहेगा, मतलब यही गैरी मॉनरो ही ऐड होते रहेंगे हर बार, है ना, कोई दूसरा नहीं होगा। जैसे अभी मैंने इसको मैप किया है गैरी मॉनरो को, तो अगली बार जब अगर कोई दूसरा बंदा फॉर्म को फिल करेगा, उसका कोई दूसरा ईमेल एड्रेस हो, ईमेल एड्रेस होगा, तो सॉफ्टवेयर क्या करेगा, ऑटोमेटिकली खुद ब खुद यहाँ से गैरी मॉनरो का नाम हटा के, वो गैरी मॉनरो का ईमेल एड्रेस हटा के वो जो दूसरा बंदा है जिसने फॉर्म फिल किया है उसका ईमेल एड्रेस यहाँ पे पुट कर देगा, ठीक है। और अगर मैं मैनुअली लिखूंगा तो सेम टू सेम रहेगा, ठीक है। इसलिए मैप करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मैप कर दिया। कॉन्टैक्ट टाइप जो है हमें एक्टिव रखना है, आप अपने हिसाब से जो रखना चाहें वो रख सकते हैं, मैं एक्टिव रखूंगा इसको। अब यहाँ पे मैं फर्स्ट नेम जो है मैप कर दूंगा कस्टमर का, क्या था, गैरी, जिसने फॉर्म फिल किया यूज़र का, गैरी फर्स्ट नेम, ठीक है। मिडिल नेम कुछ है नहीं तो स्किप करूँगा। लास्ट नेम मैप कर देता हूँ मॉनरो, ठीक है, ये रहा मॉनरो, ठीक है, मैप कर दिया मैंने। फ़ोन नंबर मैप कर देता हूँ, ठीक है, फ़ोन नंबर भी था हमारे पास, है ना, ये रहा फ़ोन नंबर, नंबर है ना eight two six nine three double six nine one three, map कर दिया, ठीक है। Country, city, state, zip, industry, organisation, department, job title, salary, lead source. Lead source मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टाइप फॉर्म। बाकी आप ये सारी फील्ड्स को फिल कर सकते हैं, मैं इनको स्किप कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि मैंने अपने फॉर्म में ये सारी फील्ड्स नहीं बनाई थी। आप अगर चाहते हैं ये सारी फील्ड्स भी फिल करना तो अपने फॉर्म के अंदर टाइप फॉर्म जब भी आप क्रिएट करें उसके अंदर ये सारी फील्ड्स बना दीजिएगा, तो आपका जो यूज़र है वो इन सभी को भी फिल करेगा। वैसे इतनी ही चीज़ें काफ़ी होती हैं कॉन्टैक्ट क्रिएट करने के लिए, है ना, first name, last name, phone number और ईमेल एड्रेस, ठीक है। तो मैं इन सबको स्किप कर रहा हूँ, आप चाहें तो इन्हें फिल भी कर सकते हैं। देन मैं आ जाता हूँ नीचे और क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो जैसे ही मैं save and send test request पे क्लिक करूंगा, एक कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा इस लिस्ट के अंदर। अभी चार हैं, पांच हो जाएंगे। गैरी मॉनरो के नाम से, जिनका नाम है गैरी मॉनरो, उनके नाम से एक कॉन्टैक्ट जो है यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। चलिए क्लिक किया मैंने save and send test request पे, तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है सक्सेसफुली और एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। चल के चेक करते हैं हमारे जो है कि इसमें Mailercloud में कि वहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट ऐड हुआ है कि नहीं गैरी मॉनरो के नाम से। तो अभी तक नहीं दिख रहा है, एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ, रिफ्रेश करने के बाद चेक करूँगा। ओके, सो रिफ्रेश कर लिया है मैंने, कॉन्टैक्ट्स पे आ जाता हूँ दोबारा। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं सबसे ऊपर जिनका ईमेल एड्रेस है Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com, जिनका नाम है गैरी, वो एज अ कॉन्टैक्ट ऐड हो गए हैं किसमें, मेरे Mailercloud के अंदर, है ना। और ये रही उनकी सारी डिटेल्स, फ़ोन नंबर जो जैसा कि मैंने फिल किया था और जिस दिन हुए हैं वो आठ मार्च है, आज भी आठ मार्च है, ठीक है। तो मैंने अपना automation जो है वो सक्सेसफुली सेट कर दिया। अब मुझे कुछ नहीं करना, सिंपली इस पर सेव पे क्लिक कर देना है। अब पूरा काम सॉफ्टवेयर करेगा। अब ये प्रोसेस आपको दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है। अब जब भी कोई फॉर्म फिल करेगा वो automatically as a contact add हो जाएगा, जैसे कि गैरी मॉनरो हुए हैं आपके Mailercloud के अंदर। <clears throat> ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.